नमस्कार मैं हूं दिपिकर शर्मा और आप देख रहें क्राइंग तक रश्य यूक्रेन वार कई समय से चलता आ रहा है अब इसके बीच एक यूक्रेन से नया फर्मान जारी हुआ है जिसमें अब यूक्रेन की महिलाएं भी इस जंग में शामिल हो जाएंगी जो महिलाएं ड्रेसिस पहनती थी फैशनेबल कपड़े पहनती थी अब उन्हें वर्दी पहननी होगी जो मेकप लगा कर बाहर अपने काम के लिए जाती थी अब उन्हें बंदूग थामनी होगी अब इन महिलाओं को यूक्रेन के मैदान में उतारा जाएगा जो वहाँ के प्रेजिडेंट है जलेंस की उनका ये कहना है उन्होंने ये घोशना कर दी है और ये आदेश लागू कर दिया गया है कि अब उनके देश की महिलाएं जिनकी उम्र 18 साल से उपर और 60 साल से कम है वो महिलाओं और लड़किया अब सेना में शामिल होंगी उनकी ट्रेनिंग शुरू कर दी जाएगी अब ऐसा किसलिए किया है इसके पीछे की जो वजा है वो ये है कि जो पुरश सेनिक है जो सेना में भरती है अब जो बर्फ बारी होने वाली यानि कि जो सर्दी का मौसम आने वाला है अब वो घर वापस आएंगे क्योंकि युद्ध थम जाता है लेकिन रुकता नहीं है वो जब अपने घर वापस आ जाएंगे तो अपने परिवार के साथ वक्त बिताएंगे जो सेने घायल हैं उनका इलाज किया जाएगा जिसके बाद ये महिलाएं जिने ट्रेनिंग दी जाएगी वो वहां की कमान समालेगी यानि की तैनात हो जाएंगी अपने अपने बॉर्डर्स पर जहाँ पर वो जंग की कमान समालेगी इसलिए अब इन महिलाओं को ट्रेनिंग दी जाएगी अब इन पुरुषों को आराम मिल सकेगा इसलिए महिलाओं की तादात इसमें बढ़ाई जा रही है अब जैसे डॉक्टर है या नर्स है तो उनकी जगा सेना में ये होगी कि वो घायोलों का इलाज कर पाएंगी कुछ महिलाओं ऐसी हैं जिने खाना बनाना आता है तो वो सेना के किचन में लगा दी जाएंगी अब जो नाटो देश से जो हतियार आते हैं उसकी देखरेग भी महिलाओं के हातों में सौब दी जाएगी और जो सेनिक अब घर पर आराम करने आएंगे इसके अलावा अब यूक्रेन की कमान इन महिलाओं के हातों में दे दी जाएगी झाल झाल